नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार मैं स्वागत करता हूं हमारे the Christian voice channel में। और आज जो जिस शख्स से मैं आपको मिलाने जा रहा हूं या रूबरू कराने जा रहा हूं, उसे लोग लेडी डॉन और दबंग लेडी के नाम से भी जानते हैं और उसका नाम है शर्मा दीदी। तो आइए मैं उनसे रूबरू करवाता हूं। स्वागत है शर्मा दीदी आपका हमारे the Christian voice channel में।
जी धन्यवाद। नमस्कार सभी लोगों को।
शर्मा दीदी, जिस प्रकार से आपका सोशल मीडिया में जो वायरल हो रहा है वीडियो और लेडी डॉन कहा जा रहा है, उसमें दबंग लेडी कहा जा रहा है, तो क्या आप सबसे पहले इस बारे में बताना चाहेंगे, क्या कहेंगे आप इस विषय में?
आज ये ऐसा कुछ नहीं है, लोग तो कुछ भी बोलते हैं और लोगों का क्या है, लोगों तो काम ही है बोलना।
तो शर्मा दीदी, आप ये ये जानना चाहते हैं हम लोग कि ये जैसे कि जो हमारे दर्शक हैं, ये लेडी डॉन जो है या दबंग लेडी जो है, आपका नाम कैसे पड़ा?
वो तो मुझसे बेहतर आप ही जानते हैं, क्योंकि आप ही ने बताया ये नाम के बारे में।
चलिए, ये बात तो आपको भी मालूम है, लेकिन आप बताना नहीं चाहते हैं। लेकिन क्या है कि ये हमारा मुद्दा नहीं है, तो चलिए इस मुद्दे को छोड़ते हैं और जो हमारा बात करने का मुद्दा उसमें हम करते हैं। तो ठीक है शर्मा दीदी, आप हमें हमारा ये सवाल है आपसे कि ये जो ईसाई समुदाय है, ये ईसाई समुदाय को आप क्यों इतना प्रताड़ित कर रहे हैं? उनके कभी पास्टर को थप्पड़ मार रहे हो, कभी मसीही बहन को दौड़ा रहे हो, तो कभी किसी गांव वाली महिला को जो ईसाई धर्म ग्रहण कर रही है उसको धमकी दे रहे हो, राशन कार्ड बंद कराने का भी धमकी दे रहे हो, और या फिर चर्च में जा कर के तोड़ फोड़ कर रहे हो, तो मसीही लोगों को आप सता रहे हो, मार रहे हो, पीट रहे हो, और भी बहुत कुछ इस प्रकार से आप काम कर रहे हो। तो इसमें से आप इसमें आप क्या कहना चाहेंगे इस बातों में?
मैं आपको पूरी बात बताती हूँ। मैंने उस पास्टर को थप्पड़ क्यों मारा? ऐसा था कि हमारे कुछ लोगों, जो हिंदूवादी विचारधारा भाई लोग हैं, भाई लोगों ने देखा कि कुछ महिलाएं जो दो दो के ग्रुप में अलग अलग स्ट्रीट में जाकर अपने यीशु मसीह का प्रचार कर रहे थे और कुछ पढ़ने के लिए भी दे रहे थे। तो हमारे हिंदू भाई लोगों ने पता किया कि क्या दे रहे हैं और क्या बोल रहे हैं, क्या क्या लोगों को बता रहे हैं। तो पता किया उन लोग, वहाँ जो रहने वाले लोग हैं उन लोगों को बोल रहे थे कि आप लोग कितनी गरीबी में रह रहे हैं, आप लोग <clears throat> वहाँ कुछ बुजुर्ग लोग भी थे होंगे, तबीयत खराब था होगा, तो उनको भी बोल रहे थे कि देखो ये इनकी तबीयत खराब है, आप हमारे धर्म में आ जाइए, आप इसे पढ़िए, नहीं तो आपकी परिस्थितियाँ ठीक हो जाएंगी, आपका जीवन बदल जाएगा। इस तरीके से जो पता चला हमारे भाइयों को कि ईसाई धर्म को अपनाने के लिए बोल रहे हैं और लालच दे रहे हैं, तो हमने सभी को वहाँ जो जितने भी लोग थे, पुरुष और महिला, प्रचार कर रहे थे ईसाई धर्म का, उनको हमने बुलवाया और ये सब रोकने के लिए रोका।
अच्छा।
तब फिर हिंदूवादी विचारधारा के भाई लोग हैं, उनके ऊपर जो कुछ ईसाई महिलाएं थी वो हावी होने के लिए आई।
अच्छा।
हाँ, तब मैं उनके पास्टर से बात यानी ज-, सवाल जवाब करने के लिए गई, तो तब उनके पास्टर ने मुझसे कहा कि आप होते कौन हो?
अच्छा।
हाँ, कि आप होते कौन हो? तो मैं बोली मैं एक हिंदू नागरिक हूँ और हिंदुत्व का कार्य करती हूँ, मैं अपने क्षेत्र में ऐसा कोई भी कार्य नहीं होने दूंगी। तो उन्होंने फिर मुझसे कहा कि आप होते कौन हो, बड़ी आई ऐसा बोलने वाली करके। तब वहाँ पे भीड़ इकट्ठा होने लग गई थी और किसी ने शायद पुलिस को भी फ़ोन कर दिया था, तब तक पुलिस भी आ गई थी। तब मैंने पास्टर को थप्पड़ मारा, तब वो बेशरम टाइप का मुझे ये बोला कि और कुछ कर सकती हो, दांत दिखा करके उसने मुझसे कहा कि और कुछ कर सकती हो, इसका मतलब कि मैं कुछ करूं।
अच्छा।
तब मैंने उसका गला पकड़ा और यही कहा कि आगे कुछ कहे ना तो गाड़ के रख दूंगी यहीं पर, ये पुलिस वाले भी आपको बचा नहीं पाएंगे मेरे साथ अभद्र व्यवहार किए तो। हम्म, मैं मैं वो अपशब्द बोला तभी मैं ये उसको थप्पड़ मारी हूँ।
अच्छा।
और मैं यहाँ पर खुलेआम बोलती हूँ कि जहाँ पर भी ऐसे लोग मुझे दिखे धर्मांतरण कराते या लालच देते हुए, अभी तो थप्पड़ मारी हूँ, हाथ पैर तोड़ करके जिंदा रहने लायक छोड़ूंगी।
अच्छा, इतना बड़ा धमकी दी आपने।
हाँ, मैं ये दि-, मैं बिल्कुल दृढ़ संकल्प लेकर के निकली हूँ कि मैं हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र बना करके ही रहूंगी और इनको पूर्ण रूप से यहाँ से भगा करके ही रहूंगी। पहले भी मैं इन सबको समझाई हूँ और समझा करके भेज देती थी। अब तो हमारा ये नारा है रोको टोको, और ये दो में भी ना माने तो इनको तोड़ो। तो अब मैं इनको तोड़ना चालू की हूँ और जितने भी हमारे हिंदू विचारधारा के भाई बहन हैं सब इनको तोड़ना चालू करेंगे।
अच्छा, रुकिए रुकिए, मैं आपको यहाँ पे रोकना चाहूँगा शर्मा दीदी, कि आपने सबसे पहले जो बात बोला कि मतलब वहाँ पर जो है कानून के सामने, मतलब पुलिस के सामने ही आपने उस पास्टर को जड़कर एक थप्पड़ मार दिया, ये कितना उचित था, ये आप पहले मुझे बताइए। और स-, आपके हिसाब से तो कितना सही था? क्या आप एक मतलब अपने हाथ में एक कानून ले सकते हैं? और आप महिला हैं तो क्या ये आपको मतलब अधिकार मिला है कि किसी के साथ कुछ भी कर सकते हैं? कि आपको ये लगता है कि आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकता कोई? क्या है, आप मुझे बताइए।
देखो, वहाँ ऐसा हुआ था कि पुलिस वाले तो थे, लेकिन उनको यह नहीं पता था कि वो व्यक्ति मेरे साथ गलत व्यवहार करेगा और मैं उस व्यक्ति को थप्पड़ मारने वाली हूँ। जब वो मेरे साथ गलत व्यवहार किया तब मैंने उसे थप्पड़ मारा और पुलिस वाले दूर में खड़े थे तो उनको कैसे पता चलता कि वो गलत मेरे साथ कुछ बोल रहा है और मैं महिला होने के नाते वो मेरा कुछ बिगाड़ नहीं सकता या हाथ नहीं लगा।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट सुनिए। तो आपने सबसे पहले थप्पड़ मारा तो ये अच्छा काम किया, आपके हिसाब से तो एकदम सही लग रहा है, आपने कानून को अपने हाथ में लिया है।
और जैसे कि आप बोल रहे हैं कि ये आपके साथ गलत व्यवहार किया है, लेकिन मैंने जब वो थप्पड़ वाला वीडियो देखा तो ऐसा तो उस वीडियो में मैंने कहीं नहीं देखा कि वो पास्टर मतलब कोई धमकी नहीं दिया या कुछ बोला, ऐसा तो कुछ मैंने देखा नहीं, बल्कि आपने उसके गले में हाथ रख करके उसे धमकी दिया और गला भी दबा रहे थे आप। तो आप क्या साबित करना चाहते हैं कि वाकई में पुलिस वाला भी कुछ नहीं किया, हाँ वो देखे भी नहीं और उसको थप्पड़ मार दिया आपने। मान लीजिए अगर ये अनुमान लगाते हैं कि वो थप्पड़ जो मारे आप उन, उनको मारे, अगर वही जो जवाब में वही पास्टर अगर आपको एक थप्पड़ जड़ दिए रहता तो आपका शकल तो देखने लायक होता, आपका क्या इज्जत रह जाता।
अरे सीधी सी बात है, वो पास्टर मुझे हाथ लगा के तो देखता, हाथ लगाना तो दूर की बात, वो उंगली उठा के तो देखता, वो वहाँ से घर जाने लायक नहीं रहता, सीधा हॉस्पिटल जाता।
नहीं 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 नहीं, सुनिए, आप, आप नहीं समझ रहे हैं बात। बात यह है कि अगर पास्टर किसी भी अंजाम की चिंता किए बिना आपको एक थप्पड़ मार दिया रहता सबके सामने, तो अपने ईगो में आके मार दिया रहता, तो आपको जो सम्मान मिल रहा था वो लोगों के सामने जो सम्मान है, वो आपकी जो इज्जत है उसका क्या होता? क्योंकि पुरुष के मार खाने का वीडियो तो वो तो मिलेगा ही, लोगों के सामने वायरल भी होता, लेकिन वो पास्टर मारे रहता आपको जो थप्पड़, तो क्या आपका वीडियो भी तो वायरल होता ना? चाहे उसके बाद आप पास्टर को मारो पीटो या कुछ भी हो, है ना। वो तो इसलिए जवाब नहीं दिया कि ईसाई लोग जो है बाइबल में, बाइबल में बताया गया है कि बदला नहीं लेने का, और उस स्थान में जो है किसी भी और धर्म का व्यक्ति होता मेरे ख्याल से तो, तो वो तो आपको छोड़ता नहीं, थप्पड़ भारी पड़ जाता, चाहे वो किसी भी धर्म का क्यों ना हो। और आप तो देख ही रहे हैं दिन ब दिन न्यूज़ में। लेकिन फ़िलहाल तो इसे छोड़िए, आप मुझे ये बताइए, आपके ऊपर एफआईआर जो हुआ है, आप इस विषय में क्या कहना चाहती हैं, बताइए।
अरे मैं सीधी सी बात बोलती हूँ, उनका जो पास्टर घूम रहे थे, यहाँ सीधे सीधे बोल रही हूँ, यहाँ जिनका शासन है ये उनका दामाद है, उनके दामाद को नहीं बचाया गया बोल करके तो दो पुलिस लाइन को अटैच किया।
अच्छा।
हम्म। हम लोगों ने तो थाने का घेराव भी किया और उन लोगों के खिलाफ एफआईआर भी दिया कि नाम पता के साथ में।
अच्छा।
हमसे कहा गया कि जांच करेंगे, बताएंगे। उनके नाम का एफआईआर नहीं हुआ। हाँ, और मेरे नाम का एफआईआर मांग किए तो तुरंत हो गया।
अच्छा।
अब आप ही बताइए, ये कैसा कानून है, एक पक्ष का?
वैसे शर्मा दीदी, कानून तो सबके लिए बराबर होता है, और आपने सही कहा कि अगर आप कानून को अपने हाथ में लेते हैं तो कानून आपके साथ कैसे होगा। जैसे संविधान में लिखा हुआ है अनुच्छेद 25 के अनुसार कि भारत में सभी लोग अपने अपने धर्म का पालन कर सकते हैं, है ना, और उसका, उसका जो प्रचार करने का आज़ादी उसको मिला है। अब यह स्वतंत्रता जो है कानून ने भी दिया है, है ना, तो आप उनकी स्वतंत्रता जो है छीन रहे हो।
ठीक है, मैं मानती हूँ कि ये स्वतंत्रता सभी को मिली है, लेकिन सबसे ज़्यादा इसका गलत फ़ायदा ईसाई लोग ही उठा रहे हैं। ये लोग धर्मांतरण कराते हैं। मैं कैसे कराते हैं मैं आपको बताती हूँ। ये घर घर जाते हैं घूम घूम करके अपनी सभाओं में, यानी चंगाई का या अच्छी पढ़ाई का, बच्चों का, यानी बच्चों की अच्छी शादी का, अच्छी नौकरी का, इस तरीके का लालच देते हैं। खास करके महिलाओं को बरगलाते हैं ये लोग। मुझे यह बताओ कि अब जो ईसाई है, ईसाई लोगों के लिए ही ये भगवान है क्या? हाँ, ईसाई लोगों को ही ठीक करेगा, ईसाई लोगों को ही चंगाई देगा? हाँ, और और बाकी धर्म के लोग, उनका क्या हो? हुँ? ये तो एक तरफा वाली बात हो गई। हाँ, भगवान एक तरफा वाला तो नहीं होता है, भगवान तो सबके लिए एक जैसा ही है। हाँ, भगवान भेदभाव करेगा क्या किसी के साथ? आप ही बताइए।
नहीं, ऐसा तो नहीं।
हम्म, तो फिर अगर इनको इतना ही चंगाई का या मनुष्य के दुविधाओं को दूर करने का इतना ही वो है, तो इनको वहां जाना चाहिए जहां इनको सबसे ज्यादा जरूरत है। जैसे हॉस्पिटल में जाए, हाँ, स्टेशनों में जाए, जहाँ गरीब दुखी लोग हैं वहां पर जाए, उन लोगों को बताए अपने।
अच्छा,
ये लोग अपने घर में बुलाते हैं लोगों को, सभा बैठाते हैं, इस तरीके से तो नहीं चलेगा ना। हाँ, बोलते हैं कि देखो आपके अंदर भूत है, आपको दुष्ट आत्मा ने जकड़ कर रखा है। हाँ, अब इस तरीके से आपको डरा देंगे कि आप भी अपने आप को समर्पण कर दोगे उनके सामने।
एक काल्पनिक विश्वास जगा।
हाँ, और इनके इनके चंगुल में ज़्यादातर कमज़ोर वर्ग के लोग ही फंसते हैं, जो ज़्यादातर कर्ज में डूबे रहते हैं या जिनके परिवार में कोई व्यक्ति बीमार है सबसे ज़्यादा, इन्हीं लोग ही इनके इसमें फंस जाते हैं। और खासकर महिलाएं ही इनके इसमें कि हाँ मैं यहाँ आई तो मैं ठीक हो गई, मैं यहाँ पर ये धर्म ली तो मेरा ऐसा हो गया, मेरे को बच्चा नहीं हो रहा था तो मेरे को बच्चा हो गया।
तो नहीं शर्मा दीदी, जितनी भी बातें आपने कही है, बता रही हैं जितने भी, ये कुछ हद कुछ हद तक जो है ये ठीक है, अच्छी है, लेकिन आपके पास क्या तथ्य है कि ये जो कराते हैं और क्या वो धर्मांतरण है, क्या धर्म परिवर्तन है? जो जो आप बोल रहे हैं उसका कोई सबूत है आपके पास? ये तो उस मनुष्य की एक आस्था है ना कि उस सभा तक उसको ले करके आता है कि मनुष्य सोचता है कि भाई मैं वहाँ जाऊँगा तो, या यहाँ जाऊँ तो इस प्रकार से मैं परेशानियों से मुक्ति पा जाऊँगा, ठीक हो जाऊँगा, ये सोच रखता है मनुष्य, हर कोई परेशानी दूर होगी बोल करके वो जाता है ना, धर्मांतरण करने के लिए तो नहीं जाता है। तो जैसे कि सभा में जाने के लिए बोला गया है, कि तेरी मनोकामना पूर्ण होगी, तू जब तू परेशान होता है तो जब मनुष्य जो है किसी भी परेशान मतलब अवस्था में रहता है तो किसी भी धर्म स्थल में जा सकता है, चाहे हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई है, अपनी अपनी आस्था है। अब जैसे कि सबसे पहले कहते हैं कि तुम दरगाह में चादर उड़ाओ, कैंडल जलाओ, चर्च में जा कर के, हिंदू बोलते हैं कि वहाँ जा कर के नारियल चढ़ाओ, तो सब अलग-अलग भगवान को पूजते हैं और सबकी एक अलग-अलग आस्था है। अब मैं मंदिर चले जाऊंगा तो मैं तो हिंदू नहीं बन गया ना, ये आस्था है उसकी कि वहाँ जाने से मैं ठीक होऊंगा, तो उसका वो पालन कर रहे हैं। तो आप मुझे बताइए, धर्मांतरण और आस्था में क्या फ़र्क है, दोनों एक कैसे हैं? शर्मा दीदी आप ये बताइए कि ये चर्च के बाहर जो लगता है, चर्च के बाहर जो लगता है, ईसाई समुदाय के घर घर में जो लगता है, तो ये जो करवा रहे हैं वो धर्म परिवर्तन नहीं है। देखो, मनुष्य को एक अधिकार मिला गया है, है ना, कि अनुच्छेद 25 के अनुसार या 28 के अनुसार कि हर जगह, और 26 के अनुसार, अनुच्छेद 26 के अनुसार भी, तो हर जगह आयोजित कर सकते हैं धर्म का प्रचार करने का, चाहे घर में हो या कहीं भी कर सकते हैं। तो ये जब चालू करते हैं प्रार्थना मीटिंग, तो आप उनको बोल रहे हैं कि वो धर्मांतरण कर रहे हैं, और इसमें आपको क्या परेशानी होता है जब ये प्रार्थना करते हैं घर घर में अपने, और आप इन लोगों को जो घर घर में जा कर के धमकी देते हैं, परेशान करते हैं, और तुम लोग का राशन बंद करवा देंगे कहते हो आप, और धर्म और जाति के नाम से आप डांट रहे हो, लड़ा रहे हो, आप, आपका इसमें क्या परेशानी है? क्या आप क्यों ऐसा कर रहे हैं? आ, आपको मतलब क्या है बदला लेने का कारण क्या है आपको?
देखिए, मैं वहीं जाती हूँ जहाँ गलत हो रहा होता है। मेरे हिंदूवादी विचारधारी भाई लोग जो मुझे बता देते हैं कि इसलिए मैं गली मोहल्ले में जो चर्चा यानी वो सभाएं लगती है कि जो पास्टर संचालित करता है सभा वगैरह, तो ये लोग छोटे-छोटे वर्ग के लोगों को टारगेट करते हैं, इतना डरा देते हैं कि उन लोगों को ये बोलते हैं कि ऐसा है वैसा है, तो उसमें ज़्यादातर महिलाएं ही होती है। महिलाएं से पूछो तो वही बोलती है कि ऐसा परेशानी था मुझे, मैं यहाँ आई तो मुझे यहाँ आकर के अच्छा लगा, मेरे को बच्चा नहीं हो रहा था तो मैं यहाँ आई, मुझे अब बच्चा, जिसका नौकरी नहीं था नौकरी लग गया है। ये सब कोई वजह नहीं है धर्म परिवर्तन करो। ये, ये तो मनुष्य के साथ जीवन में ऐसा घटित होते रहता है। हम्म? ऐसे लोग ना तो घर के होते हैं ना घाट के होते हैं। मैं जब तक हूँ मैं इन लोगों को तो बरगलाने दूंगी नहीं।
नहीं नहीं, ये तो आपकी सोच है शर्मा दीदी। क्या है ना कि देश जो है ना, देश किससे चलता है मालूम है आपको? देश चलता है कानून से, संविधान से।
तो ये संविधान को देश को चलाने के लिए बनाया गया है। तो देश ना किसी धर्म से चलता है और ना ही किसी मनुष्य के सोच से, जैसे कि आप कह रहे हैं, तो देश चलता है कानून से। और आप तो भूल ही जाओ कि आप क्यों परेशान हो रहे हो। अगर आपको जितने भी ईसाई लोग हैं, अगर वो गलत हैं, धर्मांतरण कर रहे हैं, तो कानून उनको सजा देगा, हैं, क्योंकि संविधान में लिखा हुआ है जबरन धर्मांतरण करना जुर्म है, और आपको तो मालूम ही है, और कानून में भी सजा है। और लेकिन इसमें जो है आप कानून कानून के ऊपर छोड़ो, आप क्यों परेशान हो रहे हो? तो किसका धर्म फैल रहा है, किसका नहीं फैल रहा है, कौन धर्मांतरण कर रहा है, ये आप लोगों का ठेका नहीं है कि आप अपने धर्म का रक्षा कर रहे हैं, आ? या आप ठीक है हिंदू राष्ट्र के जागरिक ना, नागरिक हैं, लेकिन कानून भी का भी ये कहना है कि अपने हाथ में कानून ना लें, आप अपना काम करिए, कानून अपना काम करेगा, हैं? वो अपने धर्म का प्रचार कर रहे हैं, आप अपने धर्म का प्रचार करिए, है ना। और आपने ठीक है, इस बात को आप शायद जानते हैं कि नहीं जानते हैं कि अनुच्छेद 25 में और 26 में और 28 में ये सारे चीज़ों में लिखा हुआ है कि अपने धर्म का प्रचार कहीं भी कर सकते हैं, घर में भी बाहर में भी। और जैसे कि आप बोल रहे थे चर्च में ही करो, ये जो घर में करने वाला सिस्टम है ना, बाइबल में लिखा है कि कहीं भी अगर दो या तीन मेरे नाम से उपस्थित होते हैं तो यीशु परमेश्वर वहाँ उपस्थित होते हैं। तो चर्च कोई मेन नहीं है, चर्च तो हम हैं, चर्च तो हम लोग हैं। बाइबल में लिखा हुआ है कि चर्च जो है विश्वासी हैं, मसीही लोग हैं। तो आपको किसने अधिकार दिया है कि उनके घर में आप नहीं, आप आराधना नहीं कर सकते, घर में यीशु को नहीं बता सकते हैं? आप बोल रहे हैं कि चर्च जाइए। चर्च क्या है मालूम है? अभी जो फिलहाल में जो ये एक सोसाइटी बनाने के लिए किया गया है ताकि वो रजिस्ट्रेशन होगा तो मसीह समाज के लिए लाभदायक है, बैठने का जगह है, वो चर्च बिल्डिंग है। और ये जो बात है, आप किस मतलब बुनियाद पे कह रहे हैं कि जो चर्च जो है चर्च में ही आप करो, आपको यह अधिकार कौन दिया? क्या आप मसीही लोगों को सिखाने समझाने वाली ठेकेदार बन गई हैं? क्या आप मतलब ये टेंशन लेके जी रहे हैं कि कौन, अगर कोई सिख जो है कहीं कुछ करता है पूजा तो उनको आप बोलेंगे कि वहाँ जाइए, गुरुद्वारा जाइए, मुस्लिम कहीं करता है तो आप बोलेंगे कि मस्जिद जाइए। ईश्वर की भक्ति आराधना करने के लिए कोई जगह नहीं है। आप घर में भी कर सकते हैं, पार्क में भी कर सकते हैं, किसी के पास भी कर सकते हैं। तो ये मसीह समाज है, ईसाई समाज है, जो अगर ये गलत कर रहे हैं तो अगर कानून देख रहा है तो कानून सजा देगा।
आप कानून को अपने हाथ में ना लें। मेरा तो आपसे यही रिक्वेस्ट है। आप हमारे स्टूडियो में आने के लिए आपका मैं शुक्रगुजार हूँ, धन्यवाद। और फिर से एक बार मैं आपका स्वागत करता हूँ कि आपका जो बयान है हमें मिला और हमारा ईश्वर से यही दुआ है कि आप स्वस्थ रहें, टेंशन ना लें और आपको ईश्वर और तंदुरुस्त रखें और आप हिंदू राष्ट्र के अच्छे लीडर बने। और हम चाहते हैं कि इस झमेले में आप ना पड़ें और अपने परिवार को भी आप आ, मतलब देखें, ना कि दूसरे को देखें, है ना। तो यही है सबसे बड़ी आपकी सेवा है। और तो दोस्तों आज के लिए इतना है और इस प्रकार से क्या है हम नए नए न्यूज़ को आपके पास लाते रहेंगे। तो फिर से एक बार यहाँ पे मैं इस बात को बताना चाहता हूँ कि शर्मा दीदी किस प्रकार से इस बात को यहाँ पे रखी और क्या गलत था आप कमेंट करके बताइए, और जो मैंने कहा उसमें क्या सही था। कानून अपने जगह न्याय करेगा, हमें यह देखना नहीं है कि कौन गलत कर रहा है कौन सही कर रहा है। अगर कानून न्याय करेगा तो हमें चुपचाप रहना है, हमें कानून को अपने हाथ में नहीं लेना है। तो इसी प्रकार से हम नए नए वीडियो के साथ आपके पास आते रहेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। धन्यवाद। प्रभु यीशु मसीह में आप सभी को नमस्कार। मैं नरेश महानंद आपका life show movie में स्वागत करता हूं। और इसी प्रकार के Gospel Movie बनाने के लिए आप हमारा साथ दें। आपका छोटा सा दान राशि हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आप हर महीना हमारे life show अकाउंट नंबर पे मात्र दस रुपया सेंड करें, जो कि डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और आप सभी का प्यार हम पर बना रहे। आप हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। प्रभु आप सभी को आशीष दे। धन्यवाद।